हेलो फ्रेंड्स आज हमके एक केस देखें एक इस है अमर्जंसी केस कैसे कैसे इसमें कि आप देख पा रहे हैं यह cat है और cat के इस रेक्टल पार्ट है यह रेक्टल पार्ट से यह प्रोलाप्स हो यह जो भी अंदर का मटीरियल है यहाँ पर हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू डॉक्टरा मिद्धून पैट लाइफ आप सभी का स्वागत है फिर से डॉक्टरा मिद्धून पैट लाइफ अनिमल क्लिनिक्स में और आज हम बात करेंगे एक most important topic के बारे में जो की है एक यह जन्रलापस या फिर फिर फॉल्सकते है और प्रेंड्स इसक्ति होती है जिसमें कि रैक्टल जो टीशू होते है प्रोट्यूड कर जाती है बाहर निकल जाती है कहां से एनस के फृटरूब और साथी यह किस कारन्ड से होती है यह जन्रली जब रिपितेड़ी strains पढ़ता है जब दबाव पढ़ता है कब जब वो पूप कर रहा होता है या फिर पॉटी कर रहा होता है या फिर टॉलेट कर रहा होता है यूरीन कर रहा होता है तो उस समय जो pressure पढ़ता है anal glands के उपर जो anal tissue होती है तो फिर वो जो tissue होती है अंदर की वो भार आ जाती है तो इस कारण से annal prolapse या फिर rectal prolapse हो जाता है तो फिर हम देखेंगे दो type के prolapse होता है जनरली एक होता है partial prolapse दूसरा होता है complete prolapse partial prolapse में क्या होता है एक small portion of annal जो rectal tissue होती है वही दिखती है और वही protein out करती है ठीक है और एक दूसरी condition कौन से होती है जिसमें की पूरी की पूरी anal tissue या फिर rectal tissue पूरी lining के साथ पूरा बहार निकल जाती है और इसमें dog strain नहीं कर रहा होता है लेकिन उसके tissue क्या है बहार निकल जाएगी और साथ में spontaneously अंदर नहीं जाएगी बट वो बहार निकल जाएगी और काफी गंदगी फैल जाएगी उस वाले rectal tissue पर जो rectal prolapsed tissue होता है काफी bright color का होता है red होता है और swollen tube की तरह आपको बहार दिखेगा और जनरली वह fluid filled होता है मास होता है क्योंकि काफी swollen हो जाती है है ना अब हम आगे बढ़ते हैं हम कुछ symptom जान लेते हैं symptoms क्या होते हैं रेक्टल और anal prolapse में dog में जोकि symptom होंगे जनरली वह एक tube type होगी और एक swollen mass होगा red mass होगा और जनरली उस समय खाना खाना पिना थोड़ा सा छ train करना भी छोड़ देता है क्योंकि उसका जो रेक्टल प्रोलैप्स है पुरा का पुरा मास पहार आ जाता है इस condition में जनरली यह medical condition होती है जिसमें की surgical intervention जरूरी होती है otherwise वह अंदर नहीं जाएगा अब हम जान लेते हैं कि क्या क्या causes होते हैं एक रेक्टल प्रोलैप्स या फिर एनल प्रोलैप्स जो हता है डॉग के अंदर कौन कौनसी conditions के ताल यह सब चीज़े हो जाती है तो फिर जो conditions है सबसे पहले हम बायत करेंगे जिसमें की severe diarrhea होता है severe diarrhea जब हो जाता है conditions में तब ऐ ऐसे condition आ जाती है second chronic constipation chronic मतलब बहुत लंबे समय तक constipation चल रहा है खाना पीना अच्छे से मतलब नहीं हो पा रहा है उसका कि कि hard food material है और hard stools निकलते हैं तब भी होता है third reason का हो सकता है parasites parasites के infection भी एक बहुत बड़ा कारण है चौथा कारण है inflammation of intestinal tract inflammation सूजन जो होती है इंटेस्ट्राइन से जो से की आंथ है आतों में सूजन आ जाएगी जो other causes हो सकते है urethral obstruction मतलब जो urine करने का passage उसमें obstruction आ सकता है उससे क्या होता है urine carry कर रहा होता फिर pressure मारती है dog या फिर cat ठीक है उसके साथ यह चीज़ा हो जाती है कभी कबार enlarged prostate gland के वह से भी यह चीज़ा हो जाती है straining of pee इसलिए होता है यह चीज़ next reason हो सकता है obstruction of bowel जो भी उसके feces है जो potty होती है वह फस जाती है किसी current से वह intestine में क्यों कोई foreign object होता है उसके अंदर इसलिए may possible उस वाले रास्ते में इस तरीके से constipation हो जाएगा और साथ में एक rectal prolapse या straining वाली जो activity होती है वो dogs के अंदर या फिर cat के अंदर दिखने शुरू हो जाती है थर्ड रीजन हो सकता है straining of pregnant female with dystopia जिसके अंदर डिस्टो क्या होता है डिस्टो क्या मतलब difficult birth ठीक है जो pregnant females होंगी वो strain लगाएंगे तो फिर कभी कबार उस कारण से भी यह हो जाता है दूसरा हो सकता है dogs की जो anatomy होती है या फिर हेलिटी कंडिशन होती है बर्थ के जो defects है उसके विज़े से भी यह चीज हो जाती है पांच वा रीजन हो सकता है rectal polyps जो polyps होते है clumps of cell जैसे कहते हैं उसके विज़े से भी यह चीज हो जाती है ति नेक्स रीजन कुड बी लाइक tumors in the rectum और एनस कभी कबार क्या होता है जो tumor होता है rectum में उसके एनस वाल एरिया में वहां पर भी यह चीज हो जाती है अब नेक्स आते हैं कि इसको डाइग्नोस किस तरीके से करेंगे डाइग्नोसिस बेसिकली यह विजिबिलिटी होती है इसमें क्या उलते सामने आपको फिजिकल एग्जामिनेशन करेगा आपका नियरेस्ट वेटनेरियन और वह देखेगा किस तरीके से एलॉंगेटे ट्यूब या फिर रेड़ वाली ट्यूब बहार निकली विए एक्स रेय या फिर अल्टरसाउंड कैन भी परफॉर्म्ड या फिर जो भी अब्डॉमिन में किस तरीके से प्रॉब्लम आ रहे है वो डाइग्नोस्टिक टूल हो सकते हैं और साथी साथ यह रिटेंड फिटेसिज्म मतला जो बच्चा फस जाता है अंदर फिटस फीमेल डॉग में जब बच्चा दे रही होती है उस समय भी यह सब चीजें हो जाती है तो फिर यह कुछ कारण है मतला यह सब कुछ रीजन्स या फिर बोल सकते हैं इनके थूरू डाइग्नोस कर सकते है जो कि रेक्टल प्रोलैप्स हो सकता है डॉग में ट्रीटमेंट की बात करते हैं ठीक है अब हम देखने वीडियो में किस तरीके से हम पूरा का पुरा किस प्रोसीजर के तहत किस के तहत हम लोग किस प्रोसीजर के साथ आगे हम लोग यह रेक्टल प्रोलैप्स है किस तर सब्सकें से कि गिसमे की आप देख पा रहे हैं यह क्या है विजरकल पार्ट है अपर ज्राप के इते हैं अपर ग्रेटर केुए क्यान नहीं बाई बातार अधानी को है सबसे पहले चीज क्या करेंगे हम पहले जो मास है। इनल या फिर रेक्टल प्लैप्स का मास है उसको क्लीन करेंगे किस से नॉर्मल सलाइन सलूशन से। उससे भी पहले जो कैट होगी कंडिशन जनरल अनेस्टीशा में रहेगी उसको हम अनेस्थाइस करेंगे या फिर सिडेट कर देंगे। और जो उसका प्रोट्यूडेट मास है उसको हम पुरा क्लीन क्लीन अप करेंगे। और जो भी स्ट्राइल कंडिशन होगी साफ सफाई के साथ सब लोगों ने गलवस पहने होंगे। क्लीन अप करेंगे। करके सब्सक्राइब करेंगे। ठीक है इसके बाद हम वेट करेंगे और बरफ की सिल्ली से या फिर आइस पैक से हम उसको मास्क रिड्यूस करेंगे साथी साथा 50% एक्स्टो सलुक्शन से भी यूज कर सकते हैं और उसका मास्क रिड्यूस कर सकते हैं तेके कम संब पांच से दस मिनिट इतना टाइम आपको लगेगा इसका मास है जो पिस्रिंक्ट मास है उसको शिंक करने में जल्डी करने में तो फिर उसको क्यों इंजडी हू सकती है लास्ट में हम slowly and gradually over the time जो भी मास है इस इंसर्ट करेंगे और आप देख सकते हैं किस तरीके से सारा का सारा मास हमने इंसर्ट कर दिया है अंदर और लास्ट में जब यह मास इंसर्ट हो जाएगा तो जनरली कंडिशन यह होती है यह रिय अकर हो सकता है इसमें क्या करेंगे हम रिय अकर ना हो हम एक स्टिचेज लगाएंगे स्पेशल ताइप का स्टिच लगाते हैं जो कि इसके एंसर्कल करके उसके राउंड में सो रैड की थोड़ा पॉटी भी कर पाए और साथ में स्टिचेज में भी प्रॉब्लम ना आए और इस तरह किसम कैरी फॉवर्ड करें जब हम स्टिच लगा रहे होंगे तो मेक शॉर हम लोग पर्स स्ट्रिंग नाम का सूचर होता है बेसिकली हम वही यूज़ करेंगे पर्स स्ट्रिंग सूचर ठीक है इस पेशल टाइप का वेटनेरी में यूज़ होता है और सूचर जो की एनल ग्लैंड प्रॉलैप्स में यह सब चीज़ें इस्तमाल होती है तो लास्क में इस तरीके से हम थोड़ा स्पेस चोड़ी है और फीसेज भी कर पाए और फाइव टू सेवन डेज की अब्जरवेंस में हम लोग इसको रहे है तो रहे है इस तरीके से कंडिशन री अकर ना हो आई होप आपको इस वीडियो ने काफी हल्प करी होगी बट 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 कभी भी आप अपने आप से कोई भी ऐसी चीज़ को अपने हाथ में नहीं लोगे बट उससे पहले आप जब भी ऐसी कोई कंडिशन आती है तो आपको सीरियस लेना है और फिर्सली अपने नियरेस्ट बनने की समस्या हो सकती है काफी बैक्टियल इंफेक्शन लोड लेने की काफी समस्या होती है अगर दो से दीन दिन तक ये बाहर रहेगा तो बहुत मुश्किल हो जाता है फिर से इसको अंदर डालना या फिर एक तरीके से रिवाइब करना क्योंकि इंफेक्शन काफी बारे से रैक्टल प्रोलैब्स होने का वो डिक्रीज ज़िए बट एक और चीज़ा है कंडिशन में जो इसको बहुत ज्यादा बड़ा मस आता है जब रैक्टल क्रमस का उसमें हम एक दूसरा मैंथेड़ लिल ड्यक्टल टिश्वा वह हमको रिमूव आउत करनी पड़ सकत जो दो end होते हैं intestine को उनको mix करके वो उस तरह के से जो dead tissue है उसको remove out करके और जो काम की tissue है उसको इसको reconnect करके एक नई intestine को एक तरह के से form कर सकता है इसके लिए surgery requirement होती है जो कि surgical में dead tissue remove out कर देंगे और जो further risk है उसको decrease down करेंगे हाला कि the success rate is very very less जब यह intestine जोडते है अनास्टमोस से it is a very complicated surgery तो फिर survival के चांस भी बहुत कम होते है ठीक है और बाकि आपको मैंने reasons बता दी है किस तरीके से कौन-कौन से causes होते हैं but make sure आप अपने pet को कभी भी hard stool नहीं खिलाएंगे hard stool correction hard food नहीं खिलाएंगे और so that कि क्यूंकि अगर कुछ liquid के साथ कभी food देते हैं तो फिर वह help करती है एक stool को easily pass on होने में ठीक है और management क्या है इसका basically management यहीं आपको stable जगा पर रखना है और liquid diet आपको देनी है कम से कम lactolose आप कुछ दिन के लिए आप lactolose syrup यूज कर सकते हैं अपने pet को देने के लिए so that कि इसका bowel movement अराम से regulate हो पाए आपको regularly fecal examination करवाने होंगे अपने pet के और साथी साथ deworming is very very necessary अगर डिवामिंग नहीं कराएंगे तो क्या होता है internal parasite जो होते हैं वो पनपने में एक तरीके से है पनपने में जो होते हैं help करते हैं और essential worms होते हैं उनको खा जाते हैं ठीक है और जो आप एक और method यूज कर सक होते हैं जो कास्टेक्शन होता है न्यूटरिंग जिसे कहते हैं it will help you definitely क्यों क्योंकि आपका जो dog है जो enlarged prostate gland हो जाता है उसको decrease down करने में ठीक है उससे क्या होगा जो यह रेक्टल प्रोलैप्स वाली condition है वो भी decrease down हो जाएगी क्यों क्योंकि जो male hormone है वो decrease down level होगा और जो enlarged prostate gland है वो decrease down होगा तो फिर definitely जो यह वाली condition है रेक्टर प्रोलैप्स वाली वो भी decrease down होगी स्टूल के softner जूस कर सकते हैं low residue diet जो भी मतलब हमेशा recommended होते हैं post-operative के बाद हमेशा वो देने lactolose syrup के साथ या फिर धही मठ्था चांच जो liquid diet होती है वो देनी है हमको ठीक है और more ज्यादा जानकारी के लिए जो भी complications आते है according to conditions होती है आप अपने वेटनेरिंग जात डिसकस करेंगे इसके बारे में और वो आपको ज्यादा बढ़ा पाएंगे according to conditions जो भी उसका reason होगा और अगर आपके और ज्यादा doubts है इसके रिगार्डिंग में तो फिर आप साथ में इस वाले इस वीडियो के नीचे comment section पर अपने सवाल पूछ सकते हैं कुछ भी चीज अगर आप जवाब चाहते हैं हमको comment down कर सकते हैं और साथ ही साथ आप चाहते हैं अगर हम किसी special पे किस अब हमारे जो भी new channel है हमारा YouTube का channel उसको आप subscribe कर सकते हैं ताकि हम ऐसे ही कुछ नए वीडियो नए-ने cases हम लोग discuss कर पाएं और हमारी जो pet community है वो एक healthy रहे और एक long life के साथ कम से कम 13-14 साल तक तो at least जिए है इनका life span बहुत ही कम होता है बट हम चाहते हैं इनकी जितनी welfare हो पाए जितनी अच्छे तरीके से हम care कर पाएं उतनी हम लोग care कर पाएं इतनी च्छोटी सी life में that's all for today thank you